बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear student, this is mansooralinarejo. In today's lecture we are going to learn excretion and excretion in animals. During metabolism, living organisms catabolize protein and other nitrogenous containing compounds which produce some toxic nitrogenous compound. यानी metabolism के दौरान जब हमारी body के अंदर यानी रिएक्शंस होते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर, तो वो प्रोटीन और दूसरे nitrogenous कंपाउंड को ब्रेक डाउन करते हैं। तो उसके बाद जो है कुछ toxic nitrogenous compound पैदा होती हैं। These toxic compounds are mainly ammonia और यूरिया और यूरिक एसिड। यानी वो जो टॉक्सिक कंपाउंड होते हैं वो अमोनिया होती है, यूरिया होता है या यूरिक एसिड होता है। जनरली कॉल्ड nitrogenous waste. इनको हम आमतौर पर nitrogenous waste करते हैं, कहते हैं। If these compound retain in the body, अगर ये कंपाउंड हमारी body के अंदर रहेंगे एंड अक्यूमुलेट जमा हो जाएंगे, they can damage the cells और ऑर्गन्स। वो हमारे सेल्स को या ऑर्गन्स को डैमेज करेंगी। Therefore they must be removed from the body. इसलिए उन्हें ज़रूरी हमारी body से बाहर निकाला जाए। The removal of these nitrogenous metabolic waste is called excretion. यानी इनको बाहर निकालने के अमल को जब nitrogenous metabolic waste body से बाहर निकलें, इस अमल को हम Excretion कहते हैं। ऑन द अदर हैंड, दूसरे लफ्ज़ों में plant metabolism is different from animal. Plant का जो metabolism है वो मुख्तलिफ है जानवरों से। Plant are autotrophs, plant autotrophs हैं। Initially they produce carbohydrate as a primary product. वो कार्बोहाइड्रेट पैदा करते हैं as a primary product. Carbohydrate is catabolize to produce carbon dioxide and water. Carbohydrate जब कैटाबोलाइज होते हैं तो वो उसमें carbon dioxide और वाटर प्रोड्यूस होता है। The carbon dioxide reutilized in photosynthesis. Carbon dioxide फिर इस्तेमाल होती है फोटोसिंथेसिस में। And water is not a toxic compound. और पानी जो एक टॉक्सिक कंपाउंड नहीं है। As autotrophs they synthesize a variety of compounds. तो ऑटोट्रॉफ्स जो हैं वो मुख्तलिफ कंपाउंड बनाते हैं। So the waste product of one reaction are utilize in other metabolic reaction as a reactant and consumed. तो उनकी जो वेस्ट प्रोडक्ट होती है एक रिएक्शन की, वो इस्तेमाल होती है दूसरे मेटाबॉलिक रिएक्शन में और इस्तेमाल हो जाती है। तो इस वजह से प्लांट की body के अंदर या ऑटोट्रॉफ्स की body के अंदर कोई भी वेस्ट जमा नहीं होती। तो उनके पास ऐसा कोई भी स्पेशल प्रोसेस नहीं है। Excretion in animal, यानी जानवरों के अंदर Excretion कैसे होती है। The animal cells produce their nitrogenous waste during metabolism and removed them either in tissue fluid or in blood. जो Animal सेल्स होते हैं वो पैदा करते हैं nitrogenous waste को metabolism, metabolism के दौरान और उसको रिमूव करते हैं either in tissue fluid और इन ब्लड। उसको टिश्यू फ्लूइड में या ब्लड में रिलीज़ करते हैं। So the animal develop some organ to filter the tissue fluid और ब्लड। तो इसलिए जानवरों के पास एक ऑर्गन होता है टिश्यू फ्लूइड को या ब्लड को साफ़ करने के लिए। These organ are called excretory organ. उन ऑर्गन को हम एक्सक्रीटरी ऑर्गन कहते हैं।
Name of animal, यानी यहाँ पर आपको नेम ऑफ Animal दिया गया है, यहाँ पर excretory organ, excretory compound and source. Planaria, platyhelminths, यानी प्लेनेरिया जो इसका जो ताल्लुक है प्लेटी हेलमिन्थ्स से है। इसके पास जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है फ्लेम सेल होता है। फ्लेम सेल को हम प्रोटीनेफ्रिडिया भी कहते हैं। एक्सक्रीटरी डक्ट्स होती हैं। एक्सक्रीटरी कंपाउंड यानी ये जो एक्सक्रीटरी कंपाउंड होता है इनका जो डाइल्यूट urine होता है और सोर्स जो है टिश्यू फ्लूइड, टिश्यू फ्लूइड में से यानी ये इसको निकालती हैं। अर्थवॉर्म, मेटानेफ्रिडिया अर्थवॉर्म का ताल्लुक जो है एनालिड से है इसका, और इसके बाद जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है मेटानेफ्रिडिया है, और जो इसकी, इसकी एक्सक्रीटरी कंपाउंड है डाइल्यूट urine है, और इसका जो सोर्स है सिलोमिक फ्लूइड, यानी जो उसकी कैविटी में जो फ्लूइड होता है वो उसका सोर्स होता है। कॉकरोच, कॉकरोच का जो ताल्लुक है आर्थ्रोपोड से, माल्फिगियन ट्यूबुल, इसके पास जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है वो माल्फिगियन ट्यूबुल होता है, और इसके पास जो एक्सक्रीटरी जो कंपाउंड है यूरिक एसिड पिलेट्स, और जो सोर्स है हेमोलिम्फ, यानी body के अंदर जो फ्लूइड होता है, जो ब्लड होता है, उससे वो इसको बाहर निकालता है। उसके बाद vertebrate, vertebrate का जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है किडनी है, और जो इसका एक्सक्रीटरी कंपाउंड है वो ammonia, urea and uric acid, यानी जो वर्टिब्रेट्स हैं उनमें यानी ये तीनों हो सकती हैं। हमारी body के अंदर मोस्टली यूरिया होता है और उसका जो सोर्स है वो ब्लड है, यानी ब्लड से ब्लड को वो जब फिल्टर करती हैं तो उनके पास जो एक्सक्रीटरी कंपाउंड्स होते हैं वो body के बाहर निकलते हैं। So student, that's all about the excretion in plants and animals. If you are new on my channel, then please subscribe my channel, click on bell icon to get notification of my upcoming video. Thank you for watching this video.